हाई फ्रेंट तो यह हमारी नई बंदू यह हमने अभी अभी बनाई है यह बस अभी रोटो टाइप है अगर यह चली तो हम बड़ी वाली बनाएंगे यानि कि यह अभी ऐसे लकड़ी से बनी है वो सब लोगे की बनी होगी यह उसकी बुलेट यह दिखें फ्रेंट्स यह इसके अंदर यह हारा दिख रहा है यह बारुद है और यह जो गोली है वो जाके लगेगी वो यह है और यह इदर पीछे प्राइमर है और यह बीच में ऐसे एक लकड़ी का तुकड़ा है वो उसके अंदर एक बार एक छेद है लकड़ी के अंदर इस तो यह इदर फटेगी केप तो यह इदर अंदर जो बारुद रखिये उसमें आग लगीगी और यह हमारी गोली है वो जाके टार्गेट पे हि प्रेंड्स अमारे बंदु का सिस्टेम कुछ चीज प्रकाव है यह देकि है यह चमबर यह पुरा मेटल का पड़ी है आप शेंदर अंदर ऑखियों बॉलेट मा मिंहें है यह इन रिख रिख करन होरण हो यह उसमारा और यह लगड़ी है यह अंदर आबस की लकड़ी हैए में रख्रऑर अगये तो पीड़ा है है उसको । दोकड़ और लख्रऑड ऐसे खड़ा है एक रोक्ड़ में रहे तो क्लों की जो हे लख्रऑर है कि वो स्प्रिंग की तरह कांद करें उसको आगे ले जाके हमेरे प्राइमर पर मारे इसलिए हमने यह से कील डालिए उस अंदर वाली लकडी के अंदर और यह लकडी के अंदर इसे भार से दोनों तरब से इसे कोकुला कर दिया है इदर से सब्सक्राइब करें तो अभी यह काम इस पर करेगी कि हमने इसके अंदर से बुलेट डाल दी उसके बाद यह हम ट्रिगर है यह इसको इसे दबाएंगे इसको नीचे से पीचे करेंगे तो यह आगे से नीचा आएगा और यह जो लखडी है कि अंदर दिख रहे हैं हो जाके हमारे इस प्राइमर पे लगेगी और यह फटेगी प्राइमर प्राइमर फटने के बाद यह बाद फटके हमारी गोली जाके टार्गेट पे लगेगी इस तो फ्रेंट्स अभी इसको चलने वाले तो इसको इसको अंदर इसे डालते हैं गोली को यह देखो यह से उस के अंदर हमने खाचा बनाया है कि यह पूरी ऐसे पाइप के अंदर से ना निकल जाए इसलिए थोड़ा सा जाड़ा रचे यह इदर फस गया है इसको निकलने तेसे वापिस खीचने का यह भी इसके अंदर फस गिचुके अभी हमने यह दाब है तो यह जाएगे यह बस एक प्रोटोटाइप यह इसको यह फड़ भी सकता है कुछ कहने सकते यह क्योंकि लखडी को बना है इसलिए कुछ नहीं बोल सकते इसके क्योंकि हमने इसको पहले बार बनाया है तो अब हम इसका टेस्टिंग करने वाले कि आज लिए कि अ कि आज तो अब आपने देखा कि जो हमने गन बनाई थी वह अच्छी तरीके से काम कर रही है और इसकी बाड़ी अभी लकड़ी की बनी है तो अभी हम एक नई गन बनाएंगे जो इसी तरह से काम करेगी पर उसकी बाड़ी मेटल की होगी और वह इससे भी ज्यादा पाउरफुल होगी इसके अंदर हमने सिब एक ही माचिस की बाड़ी दिस्तमाल किये उसके अंदर हम बहुत सारी माचिस के बाड़ी दिस्तमाल करेंगे इससे ज्यादा ही करेंगे अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करना ना करना हो आपकी वर्जी और आप कमेंट कर सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसे लगी हो और हमारे वीडियो कैसे लगते हैं आपको वो जरूर बताईए तो भी मिलते अगले वी